दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भी जो Tally सॉफ्टवेयर के द्वारा जो लेटेस्ट रिलीज इसका लॉन्च किया है भी Tally Prime release 1.1.4। दोस्तों क्या कुछ नया है इस नए रिलीज में, अपडेट क्या है और उसकी एंट्री हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में कैसे करते हैं, ये सारी बातें आज हम प्रैक्टिकली करने वाले हैं। तो उससे पहले हम ये देख लेते हैं भी जो Tally Prime के जो नया रिलीज है 1.1.4 में क्या कुछ नया दिया है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसमें जो भी नई अपडेशन आई है उसके बारे में हमें पता चलेगा। तो दोस्तों इसका जो मेन सबसे बड़ा फोकस इस पे रखा गया है इस नए रिलीज में वो है टीसीएस की कैलकुलेशन को लेके, क्योंकि दोस्तों अभी तक जो टीसीएस कैलकुलेशन जो हो रहा था, जो गवर्नमेंट ने 1 अक्टूबर 2020 से जो नया रूल लागू किया था भी जिनको हम 50 लाख से ज़्यादा की टर्न सेल अगर हम करते हैं तो उस पर हमें 0.75% के हिसाब से टीसीएस कलेक्ट करना होता है। तो अभी तक तो जो काफ़ी सारी कंपनी जब सारे सेल्स इनवॉइस पर ही टीसीएस जो कलेक्ट कर रही थी कस्टमर से। तो अब Tally Prime सॉफ्टवेयर में उस अगर आपने किसी कस्टमर को सेल पे टीसीएस नहीं लगाया तो आप उसके एडवांस रिसिप्ट पे भी यानी कि रिसिप्ट वाउचर में भी उसकी टीसीएस की कैलकुलेशन हम कर सकते हैं और टीसीएस की जो रिटर्न है वो भी हम Tally Prime सॉफ्टवेयर से भी तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो हाईलाइट अगर हम देखें तो TCS exemptions by buyer deducting TDS की है और उसके बाद में जो इसकी जो टीसीएस की रिटर्न है, जो इसका फॉर्म सताईस ई क्यू है वो भी Tally Prime इसके नए रिलीज से ऑटोमेटिक तैयार हो जाएगा। और उसके बाद में कुछ और नई जो अपडेशन इसके साथ जुड़ी है वो है प्रिंट के, एक्सपोर्ट के और ईमेल के जो बटन्स होते हैं उनकी जो क्विक कॉन्फ़िगरेशन को करने के लिए, क्योंकि पहले हम देखते थे भी प्रिंट को एक्सपोर्ट की कोई सेटिंग करने के लिए, प्रिंटिंग से संबंधित कोई सेटिंग करने के लिए काफ़ी हद तक हमें कुछ डीपली में जाना पड़ता था, लेकिन अब Tally सॉफ्टवेयर ने इसको ओपनली यानी कि इसके बटन ओपन में ही बना दिए हैं। तो दोस्तों हम इसकी टीसीएस की एंट्री को करने के लिए हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में चलते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हो इस Tally Prime सॉफ्टवेयर में मैंने अभी कोई भी वाउचर की एंट्री नहीं करी है, कोई भी मैंने यहाँ पर लेजर भी नहीं क्रिएट करके रखा हुआ, ओनली दो ही लेजर है जो by default Tally Prime software के साथ जैसे हम कंपनी क्रिएट करते हैं ऑटोमेटिक बन जाते हैं। क्योंकि ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में आपको मैं लाइव बताऊंगा कि कौन कौन सी कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग हमें करनी है और कौन कौन से लेजर हमें क्रिएट करने हैं। तो दोस्तों सारी बातें आज इस वीडियो में प्रैक्टिकली रहने वाली है। अगर आप Tally Prime सॉफ्टवेयर को प्रैक्टिकल तरीके से सीखना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप मत करना। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारे आने वाले हर नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो दोस्तों आज की वीडियो का जो हमारा मेन टारगेट है वो है टीसीएस की कैलकुलेशन को लेके सेल वाउचर पे और रिसिप्ट वाउचर पे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें कुछ कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग करनी पड़ेगी, यानी कि अब टीसीएस को इनेबल करना पड़ेगा। तो टीसीएस को इनेबल करने के लिए हम शॉर्टकट F11 बटन भी यूज कर सकते हैं, या आप इस कंपनी के बटन पे जाके, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कंपनी का, इस पर हम जाएंगे तो आपको यहाँ पर फीचर्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा एफ इलेवन। आप बाहर से शॉर्टकट भी एफ ग्यारह यूज कर सकते हो। एफ ग्यारह में जाएंगे तो उसके बाद आपको ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पर जीएसटी को तो आपको अवेलेबल करना ही करना है, उसके साथ साथ आपको इस टीसीएस टैक्स को भी इनेबल करना है, यानी कि टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स को। तो जैसे मैंने यहाँ पे इसको यस किया है तो इसके बाद में आपको यहाँ पर आपका जो रजिस्टर्ड टेन नंबर आपके पास में है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करनी पड़ेगी। और उसके बाद में कलेक्टर टाइप, यानी कि आपकी जो कलेक्टर टाइप, आपकी जो कंपनी है वो आप इंडिविजुअल हो, एच हो या फिर कोई कंपनी की कैटेगरी में आते हो। तो मैंने यहाँ पर इसको इंडिविजुअली सेलेक्ट किया हुआ है क्योंकि मैं इंडिविजुअली हूँ, पर्सनली व्यक्ति हूँ मैं। अगर आपकी कंपनी है तो आप कंपनी सेलेक्ट करोगे और उसके बाद में सभी ऑप्शन को मैं यहाँ से स्किप करूंगा। अब उसके बाद में सबसे पहले हमें कुछ लेजर क्रिएट करने पड़ेंगे और कुछ हमें टीसीएस की क्लास भी बनानी पड़ेगी। तो सबसे पहले दोस्तों हम टीसीएस की क्लास को क्रिएट करते हैं। उसके लिए हम क्रिएट पर जाएंगे और क्रिएट पे जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा इसमें स्ट्रेचरी मास्टर में टीसीएस नेचर ऑफ गुड्स का। तो इस पर आपको एंटर प्रेस करना है। तो आपको यहाँ पर क्लास बनानी पड़ेगी TCS TCS on sale any goods, और इसकी जो सेक्शन है वो 206C और इसकी सब सेक्शन 1H है। एंटर प्रेस करेंगे। पेमेंट का जो कोड है सिक्स सी आर रहता है इसका। और उसके बाद में जो रेट रहेगा इसका भी किस रेट से टीसीएस कलेक्ट करना है तो 0.1, और उसके बाद में विदाउट पेन में एक परसेंट में। और उसके बाद में इसकी जो एग्जाम्पशन लिमिट है वो कितने मिनट तक है, पचास लाख रुपए तक। अगर हमें किसी कस्टमर से पचास लाख रुपए का कम तक सामान दिए तो हमें टीसीएस कलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। तो यानी कि इसकी जो एग्जाम लिमिट है वो है पचास लाख रुपए की, तीन चार पाँच, पचास लाख रुपए की। और उसके बाद में एक ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलेगा भी calculate tax on value exceed exemption limit, यानी कि अगर आपकी जो लिमिट है पचास लाख रुपए से ज्यादा की है, अगर पचास लाख ज्यादा को क्रॉस करे तो उसी अमाउंट पे ही टीसीएस कटना चाहिए क्या, तो बिल्कुल कटना चाहिए। तो इस अमाउंट को हम यस करेंगे, यानी कि अगर पचास लाख रुपए से कम है तो टीसीएस नहीं कटना चाहिए। पचास जैसे ही पचास लाख की अमाउंट मतलब क्रॉस कर जाती है, चाहे वो एक इनवॉइस में है चाहे वो बीस इनवॉइस में हो, जैसे ही पचास लाख की अमाउंट क्रॉस होगी वो टीसीएस ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा। इसको हम एक्सेप्ट करेंगे, वापस हम चलेंगे। अब उसके बाद में हमें हमेशा की तरह हमारे कस्टमर के लेजर, सीजीएसटी के लेजर, एसजीएसटी के लेजर वो भी क्रिएट करने पड़ेंगे। तो क्रिएट पर जाएंगे, लेजर पर जाएंगे और उसके बाद में हमें हमारे कस्टमर का लेजर बनाना पड़ेगा। जैसे हमारे पास एक कस्टमर है सुमित एंड कंपनी, तो ये हमारे लिए कस्टमर है, तो इसको हम सिलेक्ट करेंगे सन्ड्री डेप्टर में। और जैसे सन्ड्री डेप्टर में करेंगे तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पर भी मिलेगा स्टेशनरी डिटेल में भी, क्या इस कंपनी पे आप टीसीएस इसे कलेक्ट करोगे क्या। तो यानी कि अगर कभी भी इस पे मान लीजिए आज इस पे 50 लाख की टर्नओवर हमने इसके साथ नहीं करी है, 50 लाख रुपए का सामान अभी तक सेल नहीं किया है, हो सकता है इन फ्यूचर हो जाए, तो आप इसको टीसीएस एप्लीकेबल करके छोड़ सकते हो। अगर कर दिए तो आपको करना ही पड़ेगा। अगर नियर बाई में है, जैसे अभी 45 लाख रुपए की सेल हुई है, आपको पता है अभी ये 50 लाख को क्रॉस कर देगा, तो भी आप इसको पहले भी यस कर सकते हो। जैसे हम इसको यस करेंगे तो उसके बाद में हमें यहाँ पर इसका कलेक्टिव टाइप पूछा जाएगा भी ये सुमित एंड कंपनी है वो किस टाइप की कलेक्ट की कैटेगरी में आता है, वो कोई गवर्नमेंट है, इंडिविजुअल है, कोई कंपनी है, कोई लोकल अथॉरिटी है, कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी है, तो वो हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो वो सारा कुछ हमें उसके पेन बेसिस पे पता चल जाता है। तो मैंने यहाँ पर इसको इंडिविजुअल एच ऑफ रेजिडेंस पे सेलेक्ट किया है और उसके बाद में सारी डिटेल हमें पिन कोड वगैरह एड्रेस वगैरह सारा सबमिट हम कर देंगे। और उसके बाद में यहाँ पर पेन नंबर डालना कंपलसरी है, तो यहाँ पे मैं मेरा पेन नंबर डाल देते हैं। और उसके बाद में इसको एक बार जीएसटी को हम स्किप कर रहे हैं और इंटर प्रेस करते हुए इसको वाउचर को करें, इस लेजर को करेंगे सेव। और उसके बाद में हमेशा की तरह जीएसटी के लेजर, जैसे सीजीएसटी टैक्स आ गया तो इसको हम रखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, तो ये जीएसटी है तो जीएसटी में सेंटर का टैक्स। तो आपको एक बात ध्यान रखना, जो सीजीएसटी टैक्स, एसजीएसटी टैक्स और ये फिर आईजीएसटी टैक्स का जो लेजर बनेगा उस पर भी आपको टीसीएस एप्लीकेबल करना कंपलसरी है। यानी कि जो टीसीएस की कैलकुलेट होती है वो विद टैक्स के अमाउंट के बाद में कैलकुलेट होती है। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे एप्लीकेबल, और एप्लीकेबल करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे नेचर ऑफ गुड्स जो अभी हमने यहाँ पे क्लास क्रिएट करी थी टीसीएस की, TCS on sale any goods को यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आपने नहीं बनाया तो आप शॉर्टकट यहीं से भी क्रिएट करके बना सकते हो, तो हमने ऑलरेडी बना के रखी हुई है तो इसमें इसको सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से एसजीएसटी टैक्स का भी लेजर बनेगा, ड्यूटीज एंड टैक्सेस जीएसटी रहेगा, एसजीएसटी टैक्स रहेगा, और उसके बाद में एप्लीकेबल और नेचर ऑफ क्लास में TCS On Sale. और उसके बाद में हमेशा की तरह हमारे सेल के लेजर भी बनेंगे, जैसे मैंने एक बार लेजर बना दिया भी जीएसटी सेल 5% की है लोकल, और ये हमारा अंडर में रहेगा सेल काउंट, और जीएसटी तो एप्लीकेबल रहनी रहनी है इस पर, इसको टाइप ऑफ गुड्स करेंगे और इस पर टीसीएस भी एप्लीकेबल करना पड़ेगा सेल के लेजर पर भी, और इसमें भी TCS on sale any goods को सिलेक्ट करेंगे। अब तो ये तो था सारी हमारी कॉन्फ़िगरेशन। अब हमें एक जो टीसीएस हमें कलेक्ट करना है, जो कलेक्ट करके हमें जो गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराना है, जो हमारी एक लायबिलिटी बनती है, उसका भी लेजर हमें क्रिएट करना पड़ेगा। तो उसका लेजर हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे TCS On Sale. इसको हम रखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस में और इसको सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो टाइप ऑफ ड्यूटी है वो टीसीएस सेलेक्ट करेंगे अब इसमें से।
टीसीएस को करेंगे। अब उसके बाद में TCS on sale any goods जो मैंने क्लास बनाई हुई है उसको सेलेक्ट करेंगे और इसको करेंगे एक्सेप्ट। इस तरीके से हमारे जो लेजर हमें बनाने थे वो सारे लेजर हमने बना लिए और उसके बाद में हम बनाते हैं हमारी स्टॉक आइटम को। तो क्रिएट पर जाएंगे वापस, उसके बाद में वापस हम इस स्टॉक आइटम पर आएंगे और आइटम के लिए मैंने एक बार टेम्परेरी रूप से इसमें आइटम वन के नाम से एक आइटम मैंने क्रिएट कर लिया है और इसकी यूनिट एक बार मैं बना देता हूँ यहाँ पे पीसेस, पीसेस में इसके बना देते हैं हम पीसेस में और उसके बाद में जीएसटी एप्लीकेबल रहेगा, इसको भी यस करेंगे तो सेम, बाकी तो सेम प्रोसेस हमारा रहेगा वही जिस जो अभी तक हम करते आए हैं। उसके बाद में टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल रहेगा और इसके बाद में जीएसटी का जो हमारा फाइव परसेंट का लेजर एंटर प्रेस करेंगे और एक्सेप्ट करेंगे। अब हम हमारे सेल वाउचर की एंट्री करके देखते हैं। वाउचर पर जाएंगे और डेट यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे एक बारी एक चार दो हज़ार इक्कीस को। आप जो भी डेट कर रहे हो, मैं फॉर एग्जांपल एक तारीख ले रहा हूँ यहाँ पे, या मैं एक मई भी ले सकता हूँ। मैं एक मई की डेट ले ली, सुमित एंड कंपनी का लिख रहा है और आइटम वन जो हमने क्रिएट करी है वो सिलेक्ट करें। एक आइटम है, अब एक आइटम मान लीजिए अब ये साठ लाख रुपए की वैल्यू है इसकी। अब ये फॉर एग्जांपल में देख रहे हैं भी अगर पचास लाख से अमाउंट ऊपर जाती है तो कितनी अमाउंट पे ये टीसीएस है जो कलेक्ट करता है, साठ लाख पे करता है या फिर पचास लाख को छोड़ के जो डिफरेंस बचता है उसको करेगा साठ लाख। और अभी हमने यहाँ पर जो लेजर बनाया है जीएसटी पाँच परसेंट का। तो दोस्तों उसके बाद में आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर टीसीएस एलोकेशन डिटेल का। तो यहाँ पर हमने जो नेचर ऑफ गुड्स की जो क्लास बनाई थी वो यहाँ पर क्लास आ जाएगी। अगर ये विंडो अगर आपके पास ओपन नहीं होती है तो आपको सिंपल कीबोर्ड से एफ बारह बटन प्रेस करना है और उसके बाद में ये ऑप्शन आएगा इसके अंदर TCS detail, use TCS allocation, ये ऑप्शन आपका यस रहना जरूरी है। अगर ये नो है तो ये डिटेल नहीं आएगी, इसको यस करना पड़ेगा। तो जैसे हम इसको यस करेंगे तो ये विंडो हमारे सामने ओपन होगी और उसके बाद में सेल टैक्सेबल और उसके बाद में करें सी जी एस टी टैक्स, और अब ये टैक्स पे है तो टीसीएस टैक्स, टैक्स की अमाउंट पर भी जुड़ेगा और एस जी एस टी टैक्स इस पर भी जुड़ेगा। तो अभी आप देख रहे हो इस इनवॉइस की जो वैल्यू है टोटल वो तिरसठ लाख रुपए बन चुकी है विद टैक्स के अमाउंट के साथ। हम एंटर प्रेस करेंगे, इसको एक बार हम ई वे बिल को और ई इनवॉइस को एक बार मैं स्किप कर रहा हूं और इसको हम करेंगे यहाँ पर सेव। तो अब एक बार इस वाउचर को सेव करने के बाद हमें हमारी जो टीसीएस की रिपोर्ट है उसको देखेंगे भी क्या इफेक्ट पड़ा है एंट्री पे। डिस्प्ले पर जाएंगे, उसके बाद हम स्टेशनरी रिपोर्ट पर जाएंगे और टीसीएस रिपोर्ट पर जाएंगे और उसके बाद हम फॉर्म सत्ताईस ई क्यू को ओपन करेंगे। तो दोस्तों अभी आप जो देख रहे हो हमारी जो टीसीएस जो कलेक्ट हुआ है वो तेरह लाख रुपए की अमाउंट पे ही हुआ है, क्योंकि जो टोटल इनवॉइस की वैल्यू थी वो 63 यानी कि तिरसठ लाख रुपए की थी और उसमें जो हमारी लिमिट थी पचास लाख के रुपए की उसको छोड़ दिया है। पचास लाख रुपए की ऊपर की अमाउंट पे टीसीएस कलेक्ट हुआ है तेरह सौ रुपए का। तो अभी आप देख रहे हो ये तो था हमारा जो टीसीएस था, जो जो हमारी सत्ताईस ई क्यू रिटर्न तैयार हो रही है। तो अभी तक आपने देखा अभी हमने इस सेल वाउचर पे कोई टैक्स लगाया नहीं है टीसीएस का। अगर आप सेल वाउचर पे डायरेक्टली मान लीजिए आप रिसिप्ट वाउचर पे नहीं लगाते हो, आप टीसीएस है जो अपनी सेल वैल्यू पे ही लगाते हो, तो उस कंडीशन पे आपको यहाँ पर हमने अभी जो लेजर बनाया था हमारा ड्यूटीज एंड टैक्सेस का, उसको आप TCS On Sale यहाँ पर भी लगा सकते हो। तो यहाँ पर भी आप देख रहे हो तेरह सौ रुपये बनेगी। तो हम ये जो एंट्री करने वाले थे वो रिसिप्ट बेस पे करने वाले थे, तो इसलिए हमने अगर आप सेल इनवॉइस पे लगाते हो तो हम तक, अभी तक ऐसा करते आ रहे हैं। इसको एंट्री को एक बार हम वाउचर को सेव करके देख लेते हैं इसका क्या इफेक्ट आएगा। वापिस हमारी रिटर्न पर चलती हैं टीसीएस की रिपोर्ट पर। तो अभी आप यहाँ पर देख रहे हो, हम यहाँ पे इसका पीरियड दे दे देंगे इकतीस तीन तक का एक बारी। तो अभी आप देख रहे हो यहाँ पे अमाउंट जो बनी है वो भी तेरह सौ रुपये ही आ रही है, एग्जाम लिमिट तेरह तेरह लाख रुपए की ही है। तो ये तो था हमारा अगर हम सेल पे टीसीएस की टैक्स अमाउंट लगाते हैं तो। तो उसके बाद में दोस्तों जैसे कि ये एंट्री हम एक बार ट्रांजैक्शन को करते हैं डिलीट, और ये हमने एंट्री है जो अभी सेल वाउचर की जो एंट्री करी थी इसको हमने डिलीट कर दिया। और अब देखते हैं अगर हमारे पास इस सेल के अगेंस्ट में अगर कोई एडवांस रिसिप्ट हमें होता है तो टीसीएस किस तरीके से काटा जाएगा। तो उसके लिए हम वाउचर पे जाएंगे और रिसिप्ट वाउचर पर जाएंगे। तो रिसिप्ट वाउचर पे जाने के बाद में सुमित एंड कंपनी से हमें एडवांस पैसा जमा करना है। अब मान लीजिए हमने इसे भी पचपन लाख रुपए जमा किए हैं, पचपन लाख रुपए, और उसके बाद में एक बार हमने इसको ऑन अकाउंट कर दिया। हम इसको पचपन लाख करेंगे, तीन चार पाँच, पाँच लाख होगी, और उसके बाद ऑन अकाउंट, और उसके बाद में मान लीजिए हमारे पास ये बैंक में पैसा है तो हमने एक बैंक ऑफ इंडिया का एक लेजर हमने क्रिएट कर दिया है, अंडर में रहेगा बैंक अकाउंट का, और उसको करेंगे सेव। और उसके बाद में जैसे एक तारीख हमने पचपन लाख रुपए की अमाउंट करी है, तो इस एंट्री को जैसे हम पास करेंगे तो ये ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर भी अब आना शुरू हो गया है। यही एक नया अपडेट आया है इस Tally Prime में 1.1.4 के रिलीज में। तो इसको हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे TCS On Sale और असेसेबल वैल्यू पचपन लाख रुपए यहाँ पे रहने देंगे और एक्सेप्ट करेंगे। अब ये जो एंट्री हमने करी है इसका इफेक्ट अब हमारी रिटर्न पर भी आएगा। अभी आप यहाँ पर देख रहे हो, अभी अमाउंट हमने पचपन लाख रुपए की रिसिप्ट करी थी और एग्जाम्प्ट जो हमारी थी यानी कि इसकी जो लिमिट थी वो पचास लाख रुपए, तो ऊपर के जो पाँच लाख रुपए बचे उस पर ही टीसीएस की अमाउंट है जो कलेक्ट होएगी। तो इस तरीके से आप देख रहे हो अभी सेल पे हम लगा रहे हैं तो भी हमारे यहाँ पे रिटर्न सही बन रही है। अगर हम एडवांस रिसिप्ट पे कोई पैसा कलेक्ट कर रहे हैं तो हम एडवांस रिसिप्ट पे भी यहाँ पर टीसीएस कलेक्ट हो रही है। इस तरीके से हमारी जो सत्ताईस ई क्यू का जो फॉर्म है वो प्रॉपरली सही तरीके से मेंटेन हो रहा है। आप यहाँ पर भी देख सकते हो भी अनसर्टेन ट्रांजेक्शन जो भी हमारी उस पर जीरो आ रहा है। तो दोस्तों अब ये तो था हमारा रिसिप्ट बेस पे। अगर आप रिसिप्ट बेस पे अगर आपको टीसीएस कलेक्ट करते हो तो आपको उसके अगेंस्ट में डेबिट नोट तैयार करके देना पड़ेगा आपकी पार्टी को। अगर आपने सेल पे बना के दे दिया तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि पैसा तो एक बार ही आपने कलेक्ट करना है, चाहे आप रिसिप्ट पे कर लो चाहे सेल पे कर लो, दोनों जगह तो हम कर ही नहीं सकते। अगर आपने सेल में कर लिया तो आपको डेबिट नोट देने की जरूरत नहीं है। अगर आपने रिसिप्ट पे कर लिया है तो उस कंडीशन में आपको अपने कस्टमर को पाँच सौ रुपये का ये डेबिट नोट तैयार करना पड़ेगा। दोस्तों जैसे आप डेबिट नोट तैयार करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख रहे हो जो पाँच सौ रुपये की है ये इस बैलेंस कलेक्टेबल में आ रही है, यानी कि अभी आपने चार्ज किया है, कलेक्ट किया है कि नहीं किया। जैसे हम इसको यहाँ से इसकी ट्रांजैक्शन एंट्री करेंगे यहाँ पे एल्ट जे के साथ में टीसीएस कलेक्शन, अब ये भी बटन ऐड हो चुका है इसके साथ में नया। यहाँ पर टीसीएस कलेक्ट पर जाएंगे, उसके बाद में हम डेट दे देंगे, उसके बाद में पार्टी का नाम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सुमित एंड कंपनी, और उसके बाद में TCS on sale any goods रहेगा, उसके बाद में duties and TCS on sale. और अब देखो जैसे हम इसमें एंट्री कर रहे हैं जो ये ऑटोमेटिक है जो ये जर्नल वाउचर में लेके आ गया, लेकिन अब इसको हमें मोड इसका चेंज करना है, डेबिट नोट हमें इसका बढ़ाना है, तो इसका मोड हम यहीं से चेंज कर देंगे एल्ट फाइव के साथ में। जैसे हम एल्ट फाइव करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर डेबिट नोट आ गया, तो डेबिट नोट में हम सुमित एंड कंपनी को पाँच सौ रुपये से डेबिट करेंगे, ऑन काउंट रख देंगे, और उसके बाद में अब यहाँ पर हमें इसको जो क्रेडिट करना है टीसीएस ऑन सेल को एंटर प्रेस करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। तो अभी आप देख रहे हो तो अभी जो पाँच सौ रुपये इस बैलेंस कलेक्टेबल में जो ऑप्शन आ रहा था अभी यहाँ पर आपका इस यहाँ से हट के इस टोटल की अमाउंट में आ जाएगा, यानी कि अब आपकी एक तरीके की लायबिलिटीज बन चुकी है। अगर हम इसका बैलेंस शीट पे इफेक्ट देखेंगे, हम बैलेंस शीट पर जाएंगे तो अभी आप देख रहे हो यहाँ पे ड्यूटीज एंड टैक्सेस में पाँच सौ रुपये का आपका TCS on sale collect जो आपने कर लिया, इसको गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाने वाला बड़ा है, क्योंकि जब तक आप इसकी डेबिट नोट जनरेट नहीं करोगे तब तक ये बैलेंस शीट की लायबिलिटीज में इसकी अमाउंट है जो नहीं आएगी। तो दोस्तों ये तो था हमारा जो टीसीएस हम कलेक्ट करते हैं सेल पे, तो अभी तक हम कर ही रहे थे, और अगर हम रिसिप्ट पे करना हो तो उसकी एंट्री किस तरीके से करते हैं। और उसके बाद में दोस्तों जो हमारे पास नए अपडेट आए हैं इस रिलीज के साथ में, तो वो कुछ ये थे हमारे, जैसे कि डे वाइज हम ब्रेकअप वाउचर का लेजर हम देख सकते हैं, और उसके बाद में इसका जो हमारे पास ये जो प्रिंट एक्सपोर्ट एंड ईमेल के जो ऑप्शन आ रहे थे उसको भी हम देख सकते हैं। कैसे देखेंगे, अब मान लीजिए हमारे पास कस्टमर है, इसका हम लेज़र ओपन करेंगे सुमित एंड कंपनी का। अब जैसे कि हमने डेबिट नोट बनाया है, अब इसको हमें प्रिंट करना है तो शॉर्टकट जैसे हम एल्ट पी करते हैं, प्रिंट पे जाएंगे तो अभी आप ऑप्शन देख रहे हो, ये ऑप्शन सारे अब यहाँ पर ऐड हो गए हैं। नंबर ऑफ कॉपीज है, प्रिंटर है, टाइटल, प्रिंट फॉर्मेट। अब इसको पहले ये ऑप्शन कहाँ थे, इसके लिए हमें इस कॉन्फ़िगर पे जाना पड़ता था, इसको शो मोर पे हमें इसको इंटरप्रेस करना पड़ता था और ये सारी कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग हमें यहाँ से करनी पड़ती थी। भी नंबर ऑफ कॉपीज क्या रहेगा, प्रिंटर का जो स्टाइल है, फॉर्मेट क्या रहेगा, तो ये अब सारा आपको ओपन यही मिल जाएगा। भी प्रिंटर आपको कौन सा सेलेक्ट करना है, उसके बाद में प्रिंटर का जो फॉर्मेट है वो कौन सा सेलेक्ट करना है, नंबर ऑफ कॉपीज कौन कहाँ से कितनी आपको नंबर ऑफ कॉपीज चाहिए, तो ये अब आपके सामने ये बटन है, ये ओपन यहीं पर दे दिए हैं। तो ये जो यहाँ पर इसने दिखा रखा है अपडेट में, इसका मतलब यही है भी इसका जो राइट बार में जो क्विक कॉन्फ़िगरेशन के लिए आप यूज कर सकते हो, जैसा कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। और उसके बाद में एक ऑप्शन देख रहा था आप इसके अंदर डेली ब्रेकअप वाइज इसका जो लेजर अगर हमें देखना हो तो किस तरीके से हम देखेंगे उसको। जैसे ये डे वाइज आ गया ब्रेकअप एंड वाउचर रजिस्टर। तो अब जैसे हम कोई लेजर हम देख रहे हैं यहाँ पर, अब जैसे सुमित एंड कंपनी का ये लेजर आ गया। अब इसकी हमें डेली ब्रेकअप वाइज हमें चेक करना है। इसके लिए हम ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर चेंज व्यू में। जैसे हम चेंज व्यू पे जाएंगे तो इस लिस्ट ऑफ व्यू में आपको देखने को मिलेगा डेली ब्रेकअप ऑप्शन। हम डेली ब्रेकअप ऑप्शन पर इंटर प्रेस करेंगे तो आपका जो डेली का डेली जो बैलेंस रहेगा वो सारा आपको यहाँ पर दिखाता रहेगा भी एक दिन के अंदर आपका पैसा उसमें कितना डेबिट है और कितना क्रेडिट है, तो नेट बैलेंस कितना बचेगा। अब जैसे कि हम इसमें एंट्री प्रेस करते हैं, अब इस एंट्री को हम 2 तारीख इस एंट्री हम देते हैं 2/5 को, और इसको वापस देखेंगे और चेंज व्यू में अगर हम इसको जाएंगे, लेजर पे हम गए हैं, सुमित एंड कंपनी को ओपन करेंगे, उसके बाद में चेंज व्यू पे जाके और डेली ब्रेकअप पे देखें तो आप देख रहे हो यहाँ पर डेली ब्रेकअप का ऑप्शन आ रहा है। अभी पहले दिन में पाँच सौ रुपये डेबिट थे, उसके बाद में पचानवे लाख रुपए की रिसिप्ट हुई है, तो इसका जो क्लोजिंग बैलेंस है वो चौपन लाख निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये सी आर, यानी कि अब उसके क्रेडिट हो गया है। तो इस तरीके से दोस्तों ये कुछ Tally Prime सॉफ्टवेयर के 1.1.4 के रिलीज में अपडेट हुआ है, जो कि आज हमने इस वीडियो में सीखा है। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों में शेयर भी कर देना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक, एक और नए टॉपिक के साथ।